हेलो, आपने देखना शुरू कर दिया है स्किल डायरेक्शन। आज हम पूर्वोत्तर पर्वतीय विश्वविद्यालय जिसे North-Eastern Hill University कहते हैं, ये नेहू कैंपस शिलोंग में है, मेघालय में ये पड़ेगा यूनिवर्सिटी मेघालय स्टेट में। तो यहाँ पे टीचिंग पोस्ट का टीचिंग पोस्ट निकला हुआ है असिस्टेंट असिस्टेंट प्रोफेसर का वेरियस डिपार्टमेंट में। तो इसी को से रिलेटेड अपडेट लेके आपके सामने आए हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूँगा कि मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें और साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन हो आपको तुरंत मिले। देखिए, 16 मार्च को नोटिफिकेशन जारी हुआ है जिसमें लिखा है कि online application are invite for Indian national for filling up to post of assistant professor in various department in North East Hill University in both the campus at Shillong and Tura Meghalaya. तो ये इसका यूनिवर्सिटी का दो कैंपस है और दोनों के लिए पोस्ट यहाँ पे निकला हुआ है। For details please visit university of official website पर आप पहुँच सकते हैं, जिसका वेबसाइट का एड्रेस है W W dot NEHU dot A C dot in है। और एप्लीकेशन अप्लाई करने का लास्ट डेट है जो है 18 अप्रैल 2022 ये लिखा हुआ है। अब आगे बढ़ते हैं तो देखिए लिखा हुआ है कि where reference with employment notice और 16 मार्च को सोलह मार्च दो हज़ार बाईस the date details in respect of the post of assistant professor are as given below है। द इसमें दिया हुआ है जिसमें स्कूल ऑफ सोशल साइंस है और सीरियल नंबर भी है, यह डिपार्टमेंट है, नेम ऑफ पोस्ट है और कैटेगरी है और स्पेशलाइजेशन है। तो फर्स्ट नंबर पे है Political Science है, ये एक सीट है, ये ये ओबीसी के लिए है और स्पेशलाइजेशन ओपन है, कोई नहीं है यहाँ पे। और Sociology है, ये भी असिस्टेंट प्रोफेसर है, एक पोस्ट है, ये अनरिजर्व है, ये भी ओपन है। तीसरे नंबर पर है History, ये असिस्टेंट प्रोफेसर है, एक पोस्ट है, ये ई डब्ल्यू एस के लिए है और ये स्पेशलाइजेशन इसमें है, इसमें एंशियंट History एंड Archaeology है, ये Law है, असिस्टेंट प्रोफेसर एक पोस्ट है, ये भी अनरिजर्व है और ओपन है इसके लिए स्पेशलाइजेशन। और पांचवा नंबर है कल्चर क्रिएटिव स्टडीज़ है, तो असिस्टेंट प्रोफेसर है, यहाँ पे दो पोस्ट है, एक पी डब्ल्यू डी के लिए है और एक है एस सी के लिए। और इसमें जो स्पेशलाइजेशन है म्यूजिक होना चाहिए और पेंटिंग होना चाहिए दूसरे नंबर में। और यही school of economics management and information science है। और छठा नंबर में है Economics है, असिस्टेंट प्रोफेसर, यहाँ पे दो पोस्ट है और एक पोस्ट है you are के लिए है, अनरिजर्व है और स्पेशलाइजेशन ओपन है और एक है ओबीसी।
पोस्ट है। और मैनेजमेंट में देखिए यहाँ पे तूरा कैंपस के लिए निकला हुआ है, ये असिस्टेंट प्रोफेसर है और एक पोस्ट है यहाँ पे, और ये रिजर्व है एसटी के लिए और स्पेशलाइजेशन ओपन है। अब स्कूल ऑफ लाइफ साइंस में देख लेते हैं तो यहाँ पे है Biochemistry है असिस्टेंट प्रोफेसर, यहाँ पे दो पोस्ट है, एक है ई डब्ल्यू एस के लिए और एक है ओबीसी के लिए। As open position with immunology and biogenetic as a desirable open microbiology है, Biochemistry है, जेनेटिक्स है, फिजियोलॉजी है एंड डिजरेबल है। और ये है school of human and environmental science है और इसमें Geography है, असिस्टेंट प्रोफेसर है, दो पोस्ट है, एक अनरिजर्व है, एक है ओबीसी के लिए और स्पेशलाइजेशन ओपन है। इसमें भी Geography है या असिस्टेंट प्रोफेसर है यहाँ पे दस नंबर पे, और यहाँ पे तीन सीट है, एक है अनरिजर्व, एक एससी है और एक ओबीसी है और ये ओपन है, ये भी स्पेशलाइजेशन। और यह है Forestry, ये तूरा कैंपस के लिए है और असिस्टेंट प्रोफेसर यहाँ पे तीन है और एक है अनरिजर्व के लिए, एक है एससी के लिए और एक है ओबीसी के लिए, ये भी ओपन है। ये स्पेशलाइजेशन और जो हॉर्टिकल्चर है ये तूरा कैंपस के लिए असिस्टेंट प्रोफेसर एक पोस्ट है, अनरिजर्व है, ओपन है, एनी स्पेशलाइजेशन इन हॉर्टिकल्चर है ये। और तेरह नंबर पर है rural development and agriculture production Tura campus के लिए असिस्टेंट प्रोफेसर है, ये दो पोस्ट है यहाँ पे और ये एक एससी के लिए है और एक ई डब्ल्यू एस के लिए है। Open organology animal husbandry and dairying rural development के लिए है। तो ये पूरा पोस्ट हो गया। अब इसके में देखिए और चौदह नंबर पे क्या है, ये Mathematics है, असिस्टेंट प्रोफेसर है एक है और ये अनरिजर्व है, ये भी वो स्पेशलाइजेशन ओपन है। English में है शिलोंग के लिए है, असिस्टेंट प्रोफेसर है, दो पोस्ट है यहाँ पे, एक ओबीसी के लिए है और एक एसटी के लिए और स्पेशलाइजेशन ओपन है। Philosophy है, ये असिस्टेंट प्रोफेसर है एक है और पीडब्ल्यूडी के लिए है ये, ये भी इसमें कुछ नहीं लिखा है स्पेशलाइजेशन, यानी कि ये भी ओपन है। और खासी लैंग्वेज होता है वहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर है, एक पोस्ट है, अनरिजर्व है, ओपन है, English है, तूरा कैंपस के लिए है ये असिस्टेंट प्रोफेसर एक है, ये ओबीसी के लिए है, ओपन है। गारो तूरा कैंपस के लिए असिस्टेंट प्रोफेसर एक है, यूआर है और proficiency in Garo language literature and folklore linguistic English literature के लिए है। हिंदी देखिए, हिंदी में है असिस्टेंट प्रोफेसर तीन पोस्ट है, एक अनरिजर्व है, एक ओबीसी है, एक ईडब्ल्यूएस है और स्पेशलाइजेशन ओपन है। और स्कूल ऑफ एजुकेशन है तो यहाँ पे एजुकेशन में है शिलोंग कैंपस के लिए है, असिस्टेंट प्रोफेसर है, आपको एमएड होना चाहिए एमएड के लिए, एमएड और एक एक पोस्ट है और ये यू आर है, ये भी अनरिजर्व है और ओपन है यहाँ पे। और बाईस नंबर है एजुकेशन और असिस्टेंट प्रोफेसर दो पोस्ट है यहाँ पे, एक है यू आर अनरिजर्व है, एक एस सी के लिए है, ओपन है। स्कूल ऑफ टेक्नोलॉजी है यहाँ पे, यहाँ पे तेईस नंबर पे है आर्किटेक्चर असिस्टेंट प्रोफेसर दो पोस्ट है यहाँ पे, एक है एस सी के लिए, एक एस टी के लिए और ये ओपन है। एनर्जी एनर्जी इंजीनियरिंग है, असिस्टेंट प्रोफेसर है, एक पोस्ट है ओबीसी के लिए और ये ओपन है। और पे स्केल की बात किया जाएगा तो सेवन सी पी सी है लेवल का टेन पे स्केल है, लेवल टेन है। तो ये हुआ है असिस्टेंट प्रोफेसर ये दे दिया है कि बिटवीन इतना में मिलेगा आपको पे स्केल। और अप्लाई करने का तरीका देख लीजिए, यहाँ पर लिखा हुआ है कि एप्लीकेशन जो भरना होगा एडवर्टाइजमेंट को डिटेल्स में देखकर वेबसाइट पर जाकर, न्यू के वेबसाइट पर जाकर डिटेल्स पर पढ़िए और उसके बाद जो भी डॉक्यूमेंट रिक्वायर है और फी कितना है वो देखकर आप अप्लाई कर सकते हैं। ये नोटिफिकेशन है, शायद इसमें नहीं है कि कितना लगेगा। अदर टर्म कंडीशन में है कि आपको पास हार्ड कॉपी भेजना होगा, बाईस अप्रैल तक आपको हार्ड कॉपी भेज देना है। एनी how no objection certificate भी देना होगा। तो ये है। तो other detail last date receipt करने का है अठारह चार दो हज़ार अठारह अप्रैल है, है। और मैं डिटेल्स में ज़्यादा ये सब नहीं बता पाऊँगा, टी ए डी ए क्या है सब लगेगा, क्योंकि जो भी असिस्टेंट प्रोफेसर या प्रोफेसर लेवल की बहाली में फॉर्म अप्लाई करता है ये बेसिक नॉलेज रहता है। मैं सिर्फ ये आपको इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो बनाया हूँ ताकि आपको पता चल सके कि यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर की बहाली निकली हुई है और बस, और डिटेल्स में जाकर आप वेबसाइट पर देख के भर सकते हैं। यहाँ पे कितने फ़ी लगेगा नहीं दिया है। तो मैं आज बस इतना ही। आई वीडियो कैसा लगा आपको ज़रूर बताइएगा। अंत में यही कहना चाहूँगा कि मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें और साथ में बेल आइकन भी दबा दें। Thank you watching my channel.